हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इनका नाम है मिखाइल मिशुस्टिन और इनको दोबारा से रशिया का प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाता है। जब किसी भी देश के हेड ऑफ स्टेट यानी या तो प्राइम मिनिस्टर या तो प्रेसिडेंट अगर सेम आदमी को सेम रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि उस आदमी का उनके नजर में काफी ह्यूज इंपॉर्टेंस है। कौन है मिखाइल मिशुस्टिन और हमारे पास इनके बारे में क्या जानकारी है, इस वीडियो में हम समझेंगे और जानेंगे। मगर आगे बढ़ूं उससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। आप पर्सनली आप व्लादिमीर पुतिन को पसंद करें या ना पसंद करें, लेकिन एक चीज को आप इनकार नहीं कर सकते हैं, वो ये है कि व्लादिमीर पुतिन एक केपेबल लीडर है जो कि ऑलमोस्ट बीते 25 सालों से या तो प्राइम मिनिस्टर के फॉर्म में है या तो प्रेसिडेंट के फॉर्म में किसी न किसी तरीके से रशिया में काफी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में वो रहे हैं। और उसके बाद रशिया में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है जहां पे हर छह साल में चुनाव होता है। तो इसी साल के मार्च के महीने में रशिया में इलेक्शन हुआ था प्रेसिडेंट का, जहां पे ऑलमोस्ट ये तय था कि व्लादिमीर पुतिन ही प्रेसिडेंट बन के आएंगे और उसके बाद 2030 तक व्लादिमीर पुतिन ही बने रहेंगे। साथ में जो करंट सिचुएशन हो रखा है रशिया में, यानी कि यूक्रेन रशिया वॉर, किसी भी देश में जब वॉर चलता है तो वो टाइम पीरियड किसी भी देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि वॉर के टाइम में दो चीजों का इस्तेमाल सबसे अधिक होता है। एक तो वेपन का इस्तेमाल होता है और दूसरा आपके पास सफिशिएंट पैसे होने चाहिए ताकि आप उस वेपन को खरीद सकें। इस टाइम में जिस तरीके से मिखाइल मिशुस्टिन ने व्लादिमीर पुतिन को सपोर्ट किया या अपने पॉलिसीज को इस तरीके से बनाए कि लगभग 30 से 35 देशों के साथ रशिया डायरेक्टली वॉर में है। उसके बाद रिसेंटली आईएमएफ के द्वारा प्रिडिक्शन किया गया है कि रशिया की इकोनॉमी 3.5% के हिसाब से बढ़ेंगे, जो कि फ्रांस, यूके, जर्मनी से भी अधिक है। तो इस चीज का अगर आप गहराई को समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि रशिया एक कितना क्रिटिकल टाइम पीरियड से गुजर रहा है, उसके बावजूद भी ऑलमोस्ट स्टेबल है। अब शायद आपके दिमाग में ये सवाल आ सकता है कि रशिया तो सिर्फ यूक्रेन से वॉर में है, लेकिन मैं याद दिला दूं कि यूरोपियन यूनियन में टोटल 27 कंट्रीज हैं, प्लस यूके भी सपोर्ट कर रहा है, प्लस यूएसए है, कनाडा है, बहुत हद तक पाकिस्तान ने भी यूक्रेन को वेपन भेजा है। तो मोर और लेस अगर आप काउंटिंग करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कुछ 30 से 35 देशों के साथ रशिया डायरेक्टली वॉर में है। उसके बाद जो अलग अलग तरीके का सैंक्शंस लगाया गया है सो अलग है। उसके बाद हमारे बीच बहुत सारे ऐसे लीडर्स होते हैं जो लाइमलाइट में तो नहीं आते हैं, लेकिन अगर आप उनका रोल देखेंगे तो काफी सिग्निफिकेंट उनका रोल होता है उस देश के लिए। ऐसा ही कुछ बात किया जाता है मिखाइल मिशुस्टिन के बारे में, जिनके बारे में यह कहा जाता है कि 2020 में उनको रशिया का प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है और ठीक उसके पहले वो फेडरल टैक्सेशन सर्विस में थे, जिनके टाइम पीरियड में यह बताया जाता है कि रशिया जो अपने टैक्स रेवेन्यू से जनरेट कर रहा था उसका ठीक दो गुना इनके टाइम पीरियड में रेवेन्यू जनरेट होना शुरू हो जाता है। इसका एक मतलब तो हमें समझ में आता है कि मिखाइल मिशुस्टिन, इनका जो इमेज है वो व्लादिमीर पुतिन के नजरों में काफी अच्छा है और इनका काम भी उसी तरीके से अच्छा है। अगर ऐसा नहीं होता तो व्लादिमीर पुतिन कभी भी इनको रीअपॉइंट नहीं करते एज अ प्राइम मिनिस्टर। और उसके बाद जहां कोविड के बाद पूरे दुनिया अपने इकोनॉमी को दोबारा से नॉर्मल करने की तरफ बढ़ चले, उसी बीच रशिया यूक्रेन के साथ वॉर में उतर जाता है, जहां पे रशिया को यह मालूम था कि किस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज साथ में यूनाइटेड स्टेट्स, यूके, कनाडा ये सब बढ़ चढ़कर सपोर्ट करने वाले हैं यूक्रेन को। उसके बावजूद भी जिस तरीके से रशिया अपनी इकॉनमी को संभाला। और अगर आप इस पूरे वॉर को देखेंगे तो कितनी बार ऐसा लगा कि रशिया शायद ये वॉर हार जाएगा, लेकिन अब जिस तरीके से रशिया एक कमांडिंग पोजीशन में है, यहाँ पे जो वॉर डैमेज हुआ है वो यूक्रेन को इतना ज्यादा हो गया है कि अगर कभी इतिहास लिखा जाएगा तो ज़ेलेंस्की को एक बहुत ही फेल्ड लीडर की तरह दर्शाया जाएगा, जहां पे वो कुछ कंट्रीज के कहने पे रशिया के साथ वॉर में उतर जाते हैं और अपने देश को कम से कम 50 साल पीछे वो ढकेल देते हैं। सो Vladimir Putin जब प्रेसिडेंट बने थे उसके पहले वो प्राइम मिनिस्टर थे। ऐसे जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं उनका ये मानना है कि मिखाइल मिशुस्टिन ये पोटेंशियल सक्सेसर हो सकते हैं व्लादिमीर पुतिन का। कहने का मतलब है कि इनके चांसेस काफी अच्छे हैं रशिया के प्रेसिडेंट बनने का, क्योंकि जो रशिया का कॉन्स्टिट्यूशन कहता है वो ये कहता है कि अगर किसी भी तरीके से प्रेसिडेंट अनअवेलेबल होते हैं तो प्राइम मिनिस्टर ही सबसे पहला सक्सेसर होता है। और जहां तक बात रहा पॉलिटिक्स का, तो आप अगर एफिशिएंट नहीं रहेंगे तो आपको पोजीशन नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप टू मच एम्बिशियस रहेंगे तो भी चांसेस काफी हाई होता है कि आपको उस पोजीशन से हटा दिया जाए। तो जो मिखाइल मिशुस्तिन का जो इमेज है व्लादिमीर पुतिन के नजरों में वो ये है कि ये एफिशिएंट हैं लेकिन ये एम्बिशियस नहीं है। अगर ये एम्बिशियस होते तो चांसेस काफी हाई होता कि व्लादिमीर पुतिन इनको रीअपॉइंट नहीं करते। तो आप समझ सकते हैं कि कितना डेलिकेट होता है एफिशिएंट भी अपने आप को रखना और एम्बिशियस भी अपने आप को ना रखना। और उसके बाद ये अपने आप को इतना ज्यादा लो प्रोफाइल रखते हैं कि ये हार्डली किसी भी मीडिया आउटलेट से मिलते हैं या उनको कोई भी इंटरव्यू देते हैं। जब आप फ्रीक्वेंटली इंटरव्यू या स्टेटमेंट देना शुरू करते हैं तो आपका एक पैटर्न को लोग नोटिस करना शुरू कर देते हैं, लेकिन उसी बीच अगर आप इंटरव्यू नहीं देते हैं और पब्लिक में कोई भी अपना स्टेटमेंट जल्दी नहीं देते हैं तो इससे आपके बारे में प्रिडिक्ट कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ऐसा ही कुछ कहा जाता है मिखाइल मिशुस्टिन के बारे में भी। सो अगर आप इस वीडियो को कंक्लूड करना चाहें तो एक चीज तो आपको समझ में आता है कि मिखाइल मिशुस्टिन एक एफिशिएंट प्राइम मिनिस्टर हैं जो कोविड और उसके बाद वॉर में जिस तरीके से रशिया का इकोनॉमी को संभाले हैं और उसके बाद जिस तरीके से ये व्लादिमीर पुतिन के क्लोज हैं और उनके एक बहुत ही ट्रस्टेबल एड है और साथ में मीडिया में स्टेटमेंट देने से भी बचते हैं ताकि इनके बारे में कोई प्रिडिक्ट ना कर पाए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.